अज के टॉपिक में हम डेल्टा स्काडा सिखने वाले डेल्टा स्काडा क्या होता है फर्स्ट अपल हाउ टू डाउनलोड डेल्टा स्काडा सॉप्ट्वेर आपको गूगल क्रोम में जाना है गूगल क्रोम में जाके आपको डेल्टा डव्यू डव्यू टाइप करना है और एंटर करना है इसके बाद आपको डेल्टा की एफसाइट यहाँ ओपन हो जाएगी वेल्कम तू डेल्टा ग्रूप तो आपको आप क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको प्रोड़क्ट पे जाना है प्रोड़क्ट के बाद इंडस्ट्रियल आटोमेशन पे तिक करना है इंडस्ट्रियल आटोमेशन होने के बाद आपका ये पेज ओपन हो जाएगा तो या सारे देल्टा के सारे AC बोटर ड्राइवर है है is powerinery power quality ऐसे बहुत सारे प्रोड़क्त है तो इसे इधर लास्ट स्कृूल करेंगी आप तो यहां सौब्डियर जैरा सिस्थ्टिम डियसांतर है तो आपको स्क council अब करना है कर लिए तो आपका डेल्टा का स्कृर्डियरं अपन हो जाएगा ऊपन होने के बाद आपको SCADA के अंदर, features and benefits SCADA के क्या-क्या है, इसके अंदर आपको पूरा समझाया है, Stable Industrial Communication, Seamless Integration with Delta PLC, Other Products, WPF Technology, Inductitive Interface, Flexible, Horsa Style, Variable and Parameters, Friends Graphical Demonstration, इतने सारे आपको various type में ये SCADA के अंदर tag रहिते है, IOS point मतलब tag, 64 tag का आपको SCADA मेरेगा, 128, 256, 512, 1500, 1500 और 3,000 और अल्टिने इतने various type में आपको SCADA अविलेबल है, और application SCADA का use होता है, HVAC, Water Treatment, Central Heating, Electronic Manufacturing या सब इसमें SCADA use होता है, तो आप हम सिखने वाले SCADA का ये software download कैसे कर रहा है, आपको scroll करने के बाद, या download option आता है, download center, download center पर आपको ok करना है, ok करने के बाद या window open होंगी, या आपको welcome to download center की window open होने के बाद, इंडर्स्ट्रिल आटोमेटर में आपका सब second part में इस product को आपको category करना है, तो first of all आपको या scroll down करना है, और software में आखके SCADA system DIU पर click करना है, क्लिक करने के बाद, ऐसा error भी आता है, तो आपस आना है, और SCADA system पर click करना है, उसके बाद, submit button पर submit करना है, फिर से error आना है, DIU पर click करना है, DIU tick करने के बाद, आपको या select data type से आपको catalog चेट लोग के click करना है, technical document चाहिए, उस पर click करना है, software चाहिए, software पर click करना है, तो मुझे catalog चाहिए, technical document चाहिए, और software चाहिए, तो इनको click करके submit button पर click करना है, पर click करने के बाद, आपको या catalog delta DIU SCADA system ये कब का issue हुआ है, या PDF file या टिक करके, आप PDF file डाउन्डोड कर सकते है, और उसके technical document चाहिए, आपको या टिक करके डाउन्डोड कर सकते है, और उसके बाद आपको ये DIU SCADA डाउन्डोड कर सकते है, और आप latest version market में फिलान 2.61 है, DIU SCADA तो आपको ये डाउन्डोड या से जेप file डाउन्डोड कर सकते है, या टिक करने के बाद आपको पूचेगा हो, कहाँ पे डाउन्डोड करना है, और उसको ओके कही रहा है, ओके करने के बाद आपका ये 644 MB का A, आपको ये डाउन्डोड हो जाएगा, आप मैंने पहले से डाउन्डोड किया है, तो मैं आपको इस्टॉल कर आगे के एडियो में इस्टॉल तैसा कर पे सॉप्टेर मैं यो बताऊगा, थेंक्यू, झाल कर दो झाल कर दो दो झाल कर दो मैं ये राउन्डोड़ को इस्टॉल पोड़ागा,